नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर कोई प्रश्न समझ में ना आए या फिर उस प्रश्न का उत्तर याद ना आए तो उस कंडीशन में हम उस प्रश्न का हेडिंग कैसे लिखेंगे, उसका उत्तर कैसे लिखेंगे, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं। दोस्तों ba परीक्षा में जब भी आपको कोई प्रश्न समझ में ना आए या फिर उस प्रश्न का उत्तर याद ना आए तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको दो काम करना है। सबसे पहले क्वेश्चन का खंडन करना है और उसके बाद से जिस शब्द के बारे में आपको जानकारी हो उसको लेकर के विस्तारित करना है। अब दोस्तों क्वेश्चन का खंडन करने का मतलब क्या है, तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन का खंडन करने से मेरा मतलब है कि आपको एक एक शब्द को लेकर के देखना है कि किस शब्द के बारे में आपको जानकारी है और जिस शब्द के बारे में आपको जानकारी हो उसी को लेकर के विस्तारित करना है, उसी को लेकर के हेडिंग बनाना है और उसी को लेकर के आपको उसका उत्तर लिखना है। जैसे समझिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, राधा कमल मुखर्जी द्वारा सामाजिक मूल्य के प्रकार एवं महत्व बताइए। अब दोस्तों आपको इस क्वेश्चन के बारे में नहीं पता है और ना ही आपको इसका उत्तर पता है, तो इस कंडीशन में दोस्तों आप क्या करेंगे कि क्वेश्चन का खंडन करेंगे, यानी कि एक एक शब्द को लेंगे और एक एक शब्द को लेकर के देखेंगे कि किस शब्द के बारे में आपको जानकारी है और जिस शब्द के बारे में आपको जानकारी होगा दूसरे स्टेप में आप उस क्वेश्चन का, आप उस शब्द का हेडिंग बनाएंगे और उसी को लेकर के विस्तारित करेंगे, उसी को लेकर के उत्तर लिखेंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पे आपका पहला शब्द क्या है, ध्यान से समझिएगा, मैं यहाँ पे क्वेश्चन का खंडन कर रहा हूँ, ध्यान से समझ लीजिए कि क्वेश्चन का किस तरीके से खंडन किया जाता है, क्वेश्चन का खंडन करने के क्या मतलब है। यहाँ पे दोस्तों आपका पहला शब्द क्या है, पहला शब्द दोस्तों राधा कमल मुखर्जी, यानी कि राधा कमल मुखर्जी कौन है, तो राधा कमल मुखर्जी जो है एक व्यक्ति का नाम है, एक महापुरुष का नाम है। अब दोस्तों राधा कमल मुखर्जी के बारे में आपको देखना है कि राधा कमल मुखर्जी के बारे में आप क्या जानते हैं। राधा कमल मुखर्जी के बारे में अब अगर आपको जानकारी है तो इसके बारे में लिखेंगे और अगर आपको जानकारी नहीं है तो आगे बढ़ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा शब्द आपका आता है सामाजिक मूल्य। अब दोस्तों सामाजिक मूल्य के बारे में आप क्या जानते हैं, सामाजिक के बारे में क्या जानते हैं और मूल्य के बारे में क्या जानते हैं। अगर आपको सामाजिक मूल्य के बारे में थोड़ा सा भी जानकारी है तो आपको क्या करना है, सामाजिक मूल्य को लेना है और सामाजिक मूल्य को लेकर के इसी को विस्तारित करना है, इसी को हेडिंग लिखना है। अब दोस्तों आपका अगला शब्द है प्रकार एवं महत्व, यानी कि अगर क्वेश्चन के अंदर देखा जाए तो आपका मेन पॉइंट दो है, राधा कमल मुखर्जी और सामाजिक मूल्य। अगर राधा कमल मुखर्जी और सामाजिक मूल्य को इस क्वेश्चन से निकाल देंगे तो इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्वेश्चन का खंडन कर लेना है और जिस शब्द के बारे में आपको जानकारी है उसी को लेकर के दूसरे स्टेप में विस्तारित करना है। जैसे यहाँ पे दोस्तों आपको राधा कमल मुखर्जी के बारे में नहीं पता है और ना ही राधा कमल मुखर्जी द्वारा इनके सामाजिक मूल्य के बारे में पता है और ना ही राधा कमल जी मुखर्जी द्वारा जो बताया गया इनका महत्व है उसके बारे में आपको पता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप क्या करेंगे कि आप जो है आप देखिएगा कि इस शब्द के बारे में आपको जानकारी है। जैसे दोस्तों यहाँ पे दो शब्द है, सामाजिक मूल्य। अब दोस्तों अगर आपको समाज के बारे में थोड़ा सा भी पता है कि समाज क्या होता है या फिर सामाजिक मूल्य के बारे में थोड़ा सा भी पता है तो आपको क्या करना है कि सामाजिक मूल्य को लेना है और सामाजिक मूल्य को लेकर के इसी को विस्तारित कर देना है, इसी को लेकर के इसका हेडिंग बनाना है और इसका उत्तर लिखना है।
अब दोस्तों यहाँ पे अगर आपको सामाजिक मूल्य के बारे में क्लियर हो गया तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको दिया हुआ है राधा कमल मुखर्जी या फिर इसके प्रकार, इन सबको भूल जाना है। आपको केवल राधा कमल मुखर्जी को भूल करके केवल आपको सामाजिक मूल्य के बारे में फोकस करना है, सामाजिक मूल्य के ऊपर यहाँ पे ध्यान लगाना है। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपको सामाजिक मूल्य के बारे में थोड़ा सा पता है, तो अब आप इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, इसका हेडिंग कैसे लिखेंगे, ध्यान समझिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपको उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन का खंडन कैसे किया जाता है और जिस शब्द के बारे में पता है उसको विस्तारित कैसे किया जाता है। क्वेश्चन का खंडन करने से मेरा मतलब ये होता है कि क्वेश्चन के अंदर जो भी शब्द दिए हुए हैं आपके, एक एक शब्द को लेकर के उस शब्द के बारे में जानना होता है। क्वेश्चन का खंडन करने का मतलब यही होता है। अब दोस्तों हमको मान लीजिए कि सामाजिक मूल्य के बारे में पता है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम पहला पॉइंट देंगे। सबसे पहले दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि इसका हेडिंग लिखेंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर अगर आपको किसी क्वेश्चन का उत्तर पता नहीं है या फिर आपको उस क्वेश्चन के बारे में नहीं पता है तो उसका हेडिंग आपको तो जरूर लिखना पड़ेगा और बना बना के उसका आंसर लिखना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको कह दिया जाए कि आप उसका आंसर इसी तरीके से लिख देंगे या फिर किसी तरीके से लिख देंगे, तो इस कंडीशन में दोस्तों आपको एग्जामिनर ज़्यादा नंबर नहीं देगा या फिर आपको थोड़ा नंबर भी नहीं देगा। तो इसलिए दोस्तों जब भी आपको किसी क्वेश्चन का उत्तर पता ना हो तो उसको क्या कीजिए कि उसको बना करके लिखिए, ताकि एग्जामिनर को ये ना लगे कि क्वेश्चन के आंसर जो है कि आपको पता नहीं है। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि सामाजिक मूल्य को लेंगे और सामाजिक मूल्य को लेकर के सबसे पहले हम लोग हेडिंग बना करके लिखेंगे, उसके बाद इसके अंदर आंसर लिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों सामाजिक मूल्य का हम लोग पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो दोस्तों मैंने आपको हर वीडियो में बता रखा है कि किसी भी क्वेश्चन का पहला हेडिंग या तो परिचय लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सामाजिक मूल्य के बारे में हम लोग लिख रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग लिखेंगे सामाजिक मूल्य की परिभाषा, यानी कि जो समाज होता है, जो सामाजिक मूल्य होता है, उसकी परिभाषा क्या होती है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा परिभाषा। दोस्तों याद रखिएगा, अगर आपको किसी क्वेश्चन के आंसर पता नहीं है तो आपको दोस्तों हेडिंग थोड़ा बना करके लिखना पड़ेगा, ताकि एग्जामिनर को ये ना लगे कि आपको कुछ भी पता नहीं है और आप इसके अंदर बना बना के लिखे हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने परिभाषा इसका हेडिंग लिख लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और दूसरा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सामाजिक मूल्य का अर्थ, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या अर्थ होता है, सामाजिक मूल्य का क्या मतलब होता है, उसके बारे में हम लोग दूसरे पॉइंट के अंदर लिखेंगे बना करके। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा हो जाएगा सामाजिक सामाजिक मूल्य का अर्थ, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या अर्थ होता है उसके बारे में दोस्तों हम लोग यहाँ पे दूसरे पॉइंट के अंदर लिखेंगे। अब दोस्तों हम लोगों ने सामाजिक मूल्य का अर्थ लिख लिया। दोस्तों देखिए, अगर आपको हेडिंग बनाने नहीं आता है तो थोड़ा सा अपने दिमाग से इधर उधर करके भी लिखिए, लेकिन दो, दोस्तों जरूर लिखिए, क्योंकि अगर आप इसका उत्तर पॉइंट में ना देकर के अगर डायरेक्ट लिखेंगे तो इससे दोस्तों आपका ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा और ना ही आपको ज़्यादा नंबर मिलेगा। तो इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है कि इसका जो भी हेडिंग होगा आपका पॉइंट में देकर के लिखिए और हेडिंग वाइज इसको लेकर के लिखिए, ताकि आपको ज़्यादा नंबर मिले। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखेंगे अगला इसका हेडिंग सामाजिक मूल्य के प्रकार, क्योंकि हम लोगों ने सामाजिक मूल्य की परिभाषा लिख लिया, सामाजिक मूल्य का अर्थ लिख लिया। अब दोस्तों लिखेंगे सामाजिक मूल्य के प्रकार, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या प्रकार होता है उसके बारे में दोस्तों हम लोग लिखेंगे सामाजिक मूल्य के प्रकार, यानी कि सामाजिक मूल्य कितने प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने प्रकार लिख लिया। अब दोस्तों क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लोग चौथा पॉइंट देंगे और यहाँ पे चौथा हेडिंग लिखेंगे सामाजिक मूल्य का महत्व, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या महत्व है। दोस्तों देखिए, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि क्वेश्चन का जब आप खंडन करेंगे तो उसके बाद आपके क्वेश्चन में जो पहले दिया होता है, जो बीच में दिया होता है, जो बाद में दिया होता है, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है राधा कमल मुखर्जी, तो आपको दोस्तों खंडन करने के बाद राधा कमल मुखर्जी को भूल जाना है, क्योंकि आपको जो है कि राधा कमल मुखर्जी के बारे में नहीं पता है, तो राधा कमल मुखर्जी को क्वेश्चन के बीच में नहीं लाना है, आपको इनको भूल जाना है। आपको जिस शब्द के बारे में जानकारी हो उसी के ऊपर फोकस करना है और उसी को याद करके यहाँ पे लिखना है। तो हमारा अगला हेडिंग हो जाएगा सामाजिक मूल्य का महत्व, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या महत्व होता है उसके बारे में हम लोग लिखेंगे। सामाजिक मूल्य का महत्व, यानी कि सामाजिक मूल्य का क्या महत्व है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चौथे हेडिंग के अंदर लिखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने सामाजिक मूल्य का परिभाषा लिख लिया, सामाजिक मूल्य का अर्थ लिख लिया, सामाजिक मूल्य के प्रकार लिख लिया और सामाजिक मूल्य का महत्व हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग पांचवा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे। दोस्तों देखिए, अगर आपको सामाजिक मूल्य के महत्व में अगर आपको महत्व पता है, जैसे सामाजिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में, तो इसको यहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे पॉइंट नंबर एक देंगे, इसको रहने दीजिए अभी, यहाँ पे पॉइंट नंबर एक देंगे और यहाँ पे दोस्तों आप लिख सकते हैं, अगर आपको आता है तो बना करके, तो बना करके आप लिख सकते हैं कि जो सामाजिक मूल्य है उसका सामाजिक क्षेत्र में क्या महत्व है, यानी कि जो सामाजिक मूल्य है उसका सामाजिक क्षेत्र में क्या महत्व है सामाजिक मूल्य का। फिर यहाँ पे दूसरा पॉइंट अगर आपको याद है तो लिख सकते हैं कि आर्थिक क्षेत्र में सामाजिक मूल्य का क्या महत्व है, आर्थिक क्षेत्र में सामाजिक मूल्य का क्या महत्व है। यहाँ पे आप दो तीन पॉइंट आपको जितना याद है उतने यहाँ पे लिख सकते हैं। चलिए, तो हम लोगों ने चार पॉइंट यहाँ पे लिख लिया। फिर यहाँ पे दोस्तों हम लोग पांचवा पॉइंट देंगे और पांचवा पॉइंट देंगे दोस्तों यहाँ, यहाँ पे हम लोग अपने मन से बना करके लिखेंगे सामाजिक मूल्य की विशेषता, यानी कि सामाजिक मूल्य की क्या विशेषता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। सामाजिक मूल्य की विशेषता, यानी कि सामाजिक मूल्य की क्या विशेषता होती है उसके बारे में हम यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने पांच पॉइंट लिख लिया, यानी कि पांच हेडिंग यहाँ पे लिख लिया। अब दोस्तों हमको अगर कोई पॉइंट याद आएगा तो लिखेंगे, नहीं आएगा तो क्या करेंगे, लास्ट में मैंने आपको बता रखा है यहाँ पे दोस्तों लास्ट में आपको क्या करना है, निष्कर्ष लिख देना है इस क्वेश्चन का। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था कि राधा कमल मुखर्जी द्वारा सामाजिक मूल्य के प्रकार एवं महत्व बताइए। आपको दोस्तों राधा कमल मुखर्जी के बारे में नहीं पता था और ना ही राधा कमल मुखर्जी के सामाजिक मूल्य के बारे में पता था। आपको केवल एक शब्द के बारे में पता था, सामाजिक मूल्य के बारे में। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको सामाजिक मूल्य के बारे में भी पता नहीं होता, केवल सामाजिक के बारे में पता होता या समाज के बारे में पता होता, तो दोस्तों आप क्या करते हैं कि समाज को फोकस करके केवल समाज के बारे में लिखते हैं कि समाज क्या होता है, समाज का अर्थ क्या होता है, समाज की परिभाषा क्या होता है, समाज का महत्व क्या होता है, समाज के अंदर कैसे क्या होता है, उसके बारे में आपको लिखना चाहिए। क्योंकि जिस शब्द के बारे में आपको पता है केवल उसी शब्द के बारे में लिखिए। और दोस्तों यहाँ पे अपने मन में एक गलतफहमी मत लीजिएगा कि किताब में क्या लिखा है और यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों किताब में जो Answer दिया होता है उसको आप याद करके कभी भी पेपर में नहीं लिख सकते, क्योंकि किताब में जो दिया होता है वहाँ पर दोस्तों विस्तारपूर्वक बहुत ज़्यादा दिया होता है और उसी तरह आपको यहाँ पे मतलब कि किताब में जो दिया होता है सेम उसको यहाँ पे लिख पाना असंभव है। कोई भी व्यक्ति किताब में जो दिया होता है उसको याद करके उस कंटेंट को सेम यहाँ पे नहीं लिख सकता, यहाँ पे अपने मन से बना करके लिखना पड़ता है। तो इसलिए दोस्तों अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है या फिर किसी क्वेश्चन का Answer याद नहीं आ रहा है तो उस कंडीशन में क्वेश्चन का खंडन कर लेना है और जिस शब्द के बारे में जानकारी हो उसी को लेकर के लिख देना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आपको हेडिंग बना करके जरूर लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप हेडिंग नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट अगर आप उत्तर लिखेंगे तो एग्जामिनर आपको हो सके नंबर ना दे, क्योंकि आप BA के एग्जाम दे रहे हैं, हाई स्कूल या इंटर का नहीं दे रहे हैं। और BA के एग्जाम में दोस्तों जो आपका हेडिंग होता है, हेडिंग हेडिंग आपका मेन रोल होता है हेडिंग का आपके नंबर में। तो यहाँ पे दोस्तों आपको हेडिंग बना बना के लिखना पड़ेगा। हेडिंग कैसे बनाया जाता है, अगर आपको हेडिंग बनाना नहीं आता है तो इसके ऊपर मैंने आपको वीडियो बना के दिया हुआ है, आप उन वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों हम लोग बात कर रहे थे कि अगर प्रश्न समझ में ना आए या फिर उत्तर समझ में ना आए तो उस कंडीशन में हम उसका कैसे उत्तर लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से आपको फोकस करके इस तरीके से आपको बना बना के लिख लेना है। और दोस्तों अपने मन में, यानी कि आपके मन में उस शब्द के बारे में जो भी जानकारी हो उसको लिखते जाइए। आप विचार मत लाइए कि एग्जामिनर नंबर देगा कि नहीं देगा, आपका नंबर कहीं काट ले कि नहीं काट ले। दोस्तों एग्जामिनर के पास इतना समय नहीं है कि आपके एक एक शब्द को लेकर के देखेगा और कहीं गलती पाएगा तो आपके शब्द को काटेगा, ऐसा बिल्कुल भी विचार मत लीजिएगा। आप जितना आपके मन में आता है उतना लिखिए, कापी भरने के चक्कर में रहिए। और कापी केवल कापी नहीं भरना है, आपको थोड़ा अच्छे तरीके से लिखना है, राइटिंग में लिखना है, ताकि एग्जामिनर को लगे कि अच्छे तरीके से लिखा गया है और आप जो है पढ़े लिखे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको लिखना है। तो आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।